तो आज अपन करते हैं Muscle Physiology. Muscle Physiology कि मसल, मसल्स क्या होती है। मसल्स एक फाइबर्स टिश्यू का बंडल या बैंड होता है जो कि कंट्रैक्ट हो सकता है। मसल्स जो है वो फोर्स व मोशन उत्पन्न करता है। मसल तीन तरह की होती है, स्केलेटल यानी स्ट्रिएटेड Muscle, स्मूथ जिसको अपने विसरल मसल्स भी कहते हैं, और तीसरी कार्डियक मसल्स। पहले लेते हैं स्केलेटल Muscle. स्केलेटल Muscle वो होती है कि जो स्केलेटन से जुड़ी रहती है। इस प्रकार की मसल जो है वॉलेंट्री होती है। इनमें जो है पैरेलल धारियाँ पाई जाती है, एकांतरित, एक डार्क लाइट डार्क लाइट इस तरह से इनमें बैंड्स पाए जाते हैं। ये मल्टीन्यूक्लिएटेड होती है। दूसरा आता है स्मूथ मसल्स। स्मूथ मसल्स जो होती है वो इंटरनल ऑर्गन्स के अंदर पाई जाती है, जैसे गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक है, यूटरस है, ब्लड वेसल्स है, आई है, इनके अंदर ये मसल पाई जाती है। ये इनवॉलेंट्री होती है यानी अनैच्छिक होती है। इनके जो क्रियाएँ होती है उस पर अपना नियंत्रण नहीं होता। जैसे पेरिस्टालसिस है, वैसोकंस्ट्रिक्शन है, प्यूपल डायलेशन है, तो ये अनैच्छिक कार्य रूप से कार्य करती है। स्मूथ मसल्स जो होती है वो स्ट्रिएटेड नहीं होती है, ये स्पिंडल शेप में होती है और इनके न्यूक्लियस जो होता है वो मध्य में स्थित रहता है। तीसरी है कार्डियक Muscle. कार्डियक Muscle जो है हृदय की दीवार में पाई जाती है। ये ऑटोम-, ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम के कंट्रोल में होती है। कार्डियक Muscle में भी सेंट्रल न्यूक्लियस होता है, परंतु ये स्ट्रिएटेड होती है, यानी स्मूथ मसल की तरह न्यूक्लियस सेंट्रेटेड, सेंट्रल होता है, परंतु स्केलेटल Muscle की तरह ये स्ट्रिएटेड होती है। कार्डियक Muscle जो है इनवॉलेंट्री होती है, इसके अंदर अपनी इच्छा जो है वो इच्छा के अधीन नहीं होती है। ये स्ट्रिएटेड होती है और बिना रुके एक लय से बराबर कंट्रैक्ट, कंट्रैक्शन करती रहती है।
ये हृदय की दीवार के अंदर पाई जाती है। ये तीन तरह की मसल्स डायग्राम में बताई गई है। पहली स्केलेटल मसल्स, दूसरी स्मूथ मसल्स, तीसरी cardiac muscles. Properties of skeletal muscles. Skeletal muscles की कई गुण या प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है, जिनमें पहली है अपने एक्साइटेबिलिटी। एक्साइटेबिलिटी की जब किसी मसल को कोई स्टिमुलेशन दिया जाता है तो उसके प्रति वह रिएक्ट करती है, तो इस गुण को कहते हैं एक्साइटेबिलिटी। एक्सटेंसिबिलिटी के मसल्स जो है वो एक्सटेंड होती है, उसकी लंबाई बढ़ती है, उस इस गुण को इसको कहते हैं एक्सटेंसिबिलिटी। इलास्टिसिटी, आपने किसी भी चीज़ को अगर खींच करके छोड़ते हैं तो वो अपनी नॉर्मल स्थिति में वापस आ जाती है, तो इस गुण को कहते हैं अपने इलास्टिसिटी। तो इस तरह से मसल्स के अंदर भी यह गुण पाया जाता है कि जब मसल्स जो है वो कंट्रैक्शन होता है वो अपनी नॉर्मल स्थिति के अंदर आ जाती है। कंट्रैक्टिलिटी कि मसल्स को जब स्टिमुलाई दिया जाता है तो उसमें कंट्रैक्शन होता है, तो ये गुण इसका कहलाता है कंट्रैक्टिलिटी। कंडक्टिविटी कि जब कोई भी टिश्यू जो कोई स्टिमुलस जिसको स्टिमुलस प्राप्त होता है तो वो आगे इसको ट्रांसमिट कर देता है, यानी आगे उसको पास कर देता है, तो ये गुण इसका कहलाता है कंडक्टिविटी। तो मसल्स के अंदर कंडक्टिविटी पाई जाती है। थर्मोजेनेसिस, थर्मोजेनेसिस यानी हीट प्रोडक्शन। तो जो मसल कंट्रैक्शन की क्रिया है इसके अंदर हीट उत्पन्न होती है। मनुष्य के अंदर जो मेन सोर्स ऑफ हीट है जो है वो मसल कंट्रैक्शन है, स्केलेटल मसल के कंट्रैक्शन से हीट उत्पन्न होती है। शिवरिंग, शिवरिंग एक्चुअल क्या होती है कि irregular involuntary contraction of skeletal muscle, कि जो स्केलेटल मसल के अनियमित अनैच्छिक कंट्रैक्शन यानी बार बार कंट्रैक्शन होने से अचानक एकदम छोटे छोटे पैचेज के अंदर कंट्रैक्शन होते हैं, जिन इससे कि वाइब्रेशन होने लग जाता है, जिससे इस अपने कंप कंपाना कहते हैं, शिवरिंग। तो इस शिवरिंग के कारण हीट उत्पन्न होती है, क्योंकि ये मसल कंट्रैक्शन की क्रिया होती है, मसल कंट्रैक्शन के अंदर हीट उत्पन्न होती है। तो ये कुछ विशेष परिस्थितियों में, जैसे कि ज़्यादा ठंड होती है तो कंप कंपाने की क्रिया होती है, या कोई या अचानक कोई डर जाते हैं, किसी तरह का भय होता है, या कोई फीवर आ जाता है तेज़, तो उस समय ये शिवरिंग की क्रिया होती है। रिफ्रैक्टरी पीरियड कि मसल्स की एक विशेषता होती है कि उसका एक रिफ्रैक्टरी पीरियड रिफ्रैक्टरी पीरियड क्या होता है? एक्चुअल रिफ्रैक्टरी पीरियड ये होता है कि एक स्टिमुलाई देने से मसल्स में कंट्रैक्शन होता है, दूसरी स्टिमुलाई दी जाती है तो वो मसल उस के अंदर एक गैप आता है, एक बहुत ही छोटा सा शॉर्ट पीरियड होता है, तब कि दूसरी स्टिमुलाई के प्रति वो एक्साइट नहीं हो पाती। यानी एक स्टिमुलाई देने के बाद दूसरी स्टिमुलाई देने पर एक गैप आ जाता है कि उसके एक्साइट होने में। तो इस जो ये शॉर्ट पीरियड होता है इसे रिफ्रैक्टरी पीरियड कहते हैं। जैसे फ्रॉग में लगभग ये point zero zero five second होता है, जबकि मैमेलियन में रिफ्रैक्टरी पीरियड ये point zero zero two second का होता है। टोनिसिटी, बॉडी के अंदर जो स्केलेटल मसल्स है उसमें हमेशा एक खिंचाव रहता है, एक तनाव रहता है, यानी एक टेंशन, लाइट टेंशन होता है। इस टेंशन को टोन कहा जाता है। तो प्रत्येक जो स्केलेटल मसल है उसमें एक टोन पाया जाता है, अर्थात उसकी टोनिसिटी होती है। तो ये इसके टाइप ऑफ मसल्स और मसल स्केलेटल मसल है उसकी प्रॉपर्टीज़। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।